Hello guys, welcome to the new episode of my series explore jammu with sushant. तो हर एपिसोड की तरह मैं लाया हूँ आपको फिर से एक नई जगह पे, एक बहुत ही ज़्यादा यूनिक प्लेस पे। तो चलिए चलते हैं और बताते हैं कि आज आपको मैं किस जगह पे लाया हूँ। सो दोस्तों, आज मैं आपको जिस प्लेस पे लाया हूँ यहाँ पे है काली माता जी का टेंपल, जिस जगह का नाम है टाली वाली माता। ये स्थित है nai basti gajansoo में, मढ़ मढ़ तहसील में। तो ये जो आप सामने देख पा रहे हैं दोस्तों, ये है मंदिर का एंट्रेंस। यहाँ से जो है एंट्री है मंदिर की। तो चलिए अब चलते हैं अंदर। ये देखिए दोस्तों, ये जो पूरा का पूरा आंगन आप सामने देख पा रहे हैं दोनों तरफ, ये सारा का सारा एरिया जो है ये मंदिर का है। और ये जो ट्रैक बना हुआ है ये हमें लेते लेके जाता है सामने सीधे मंदिर के अंदर। और दोनों तरफ जो है आप देख सकते हैं कि फूल जो है वो काफ़ी ज़्यादा जो लगे हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, अब चलते हैं मंदिर के अंदर। तो दोस्तों अभी जो है हम पहुंच चुके हैं मंदिर के मेन गेट के पास। तो ये जो है ये यहाँ पे मंदिर का मेन गेट है और यहाँ से मंदिर की एंट्री है। तो चलिए अब चलते हैं अंदर। और अंदर आते ही आप देखेंगे काफ़ी सुंदर नज़ारा है। एक जो मंदिर का आंगन है काफ़ी बड़ा, और एक बगीचा जो है वो दोनों तरफ मंदिर के दोस्तों वो बनाया गया है। तो दोस्तों अभी जो है हम पहुंच चुके हैं बिल्कुल सामने मंदिर के, और सामने जो है वो आप देख पा रहे हैं। तो चलिए अब चलते हैं अंदर और करवाते हैं आपको माता रानी के दर्शन और करते हैं थोड़ी पंडित जी से बातचीत। तो दोस्तों अभी हम मंदिर के अंदर आ चुके हैं। ये जो है ये मंदिर के अंदर का पूरा हॉल है। सामने आप देख पा रहे हैं जो मेन मंदिर है, अब हम ठीक उसके सामने हैं। और चलिए चलते हैं थोड़ा सा आगे। और अंदर आप देख पा रहे हैं कि जो काली माता की जो मूर्ति है वो यहाँ पे स्थापित की गई है। और काफ़ी सारे देवी देवताओं जैसे हमारी मचेल माता, चंडी माता जी की भी यहाँ पे काफ़ी सुंदर एक प्रतिमा जो है वो फ़ोटो जो है वो लगाई गई है। और यहाँ पे जो है आप टाली माता जी के दर्शन कर सकते हैं। ये महाकाली जी का मंदिर है, जिन्हें टाली वाली माता जी के नाम से भी मशहूर है। तो चलिए दोस्तों अब करते हैं हम पंडित जी से बातचीत और जानेंगे इस मंदिर के विषय के बारे में। तो दोस्तों अभी हम जानेंगे पंडित जी से, पंडित देवीदास जी से कि क्या है इस मंदिर की मान्यता और क्या है इस मंदिर की हिस्ट्री। तो बताइए पंडित जी।
जनाब, गल्ल एह् ऐ कि संताली कोला पैह्लें दा जेह्ड़ा मंदर ऐ जी, चले करदा ऐ।
जी जी।
एह् सुने लिखे दा कि इत्थै कोई इक बजुर्ग ग्रांऽ साढ़े इक मिनी चक्क ग्रांऽ, गांव उत्थै मिनी चक्क, ओह्दे इक जुम्मा राजपूत हा।
हाँ जी। हाँ जी, हाँ जी।
ओह् सवेरै महाराज न्हाइयै सिद्धे बाह्वे जंदा हा, पक्का निश्ठा हा बंदे दा।
हम्म। हाँ जी, हाँ जी। हम्म।
बाबा।
जंदा न्हाइयै। इक ते बरसांत मौसम होई गेआ, बरसांत लग्गी, दरेआड़ पेई गेआ चवी तवी बिच जनाब, फिर बी ओह् बावे चली गेआ, हैं चली गेआ।
जी जी। हम्म जी जी।
फिर माता रानी ने उसी महाराज उ'नें अपने दर्शन दित्ते।
अच्छा अच्छा।
उ'न्नै आखेआ भगता तूं हून बुड्ढा होई गेआ कि बजुर्ग होई गेआ, तूं मेरे कोल निं आई सकदा, तूं मेरी सेवा घर बेहियै कर।
जी। हाँ जी हाँ जी।
मां ने आखेआ, मां ने आखेआ इक तुगी पत्थर दिन्नी आं मी, तूं लेई जा पत्थर उत्थै रक्खियै मेरी सेवा कर।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म। अच्छा।
फिर ओह् बजुर्ग लेइयै पत्थर लेइयै जमाल राजपूत जेह्ड़ा, उ'नें आखेआ टाह्ली दे मुंढ पत्थर रक्खेआ इत्थै आनियै, ते लगे सेवा करन मां दी।
अच्छा अच्छा। हम्म हम्म।
ओह् अज्ज सेवा मां पारों पारै दी मां संगत आवा दी ऐ, मत्था टेके लोकें मनोकामना पूर्ण होंदियां सर।
हाँ जी हाँ जी। हम्म हम्म।
हैं संगत मां दी चले करदी ऐ लिखदा। बाकी जनाब एह् ऐ कि दिक्खो इत्थै एह् ऐ कि जनाब दिक्खो बाह्र इत्थै इन्नी मर्जी फायरिंग होऐ, अंदर कोई गोला निं मार पौंदा, इन्नी मां दी पावर ऐ।
जी जी।
हैं बाकी इत्थै दिक्खो सारा जनाब लग्गे दे माइंस लग्गे दे जनाब, पैह्लें तुसें पता सारा इत्थै।
हम्म
ते फिर सूबेदार कन्नै बी एस एफ फौजी ने उत्थै सुक्खन कीती मां गानी ऐ, ते सारे माइंस सारे फटी जाङन, कोई फौजी नुकसान नेईं होग मां, ते में तेरा देरा बनाऊंगा इत्थै।
जी जी।
जित्थै में बैठे दे फौजी ने देरा बनाया, सारे माइंस फटी गे, फौजी उप्पर चढ़ी गे, मां दी इन्नी शक्ति ही, कोई फौजी उं'दा जेह्ड़ा बेचारा नुकसान नेईं होया ऐ।
अच्छा। जी जी।
फिर मां ने आनियै जेह्ड़े फौजी ने फिर सूबेदारा ने देरा जी बनाई, इत्थै में बैठे दा, फौजी मुल्ले बनाया, स्थापना होई मां दी, एह् देरा ओह् बनाई देना।
नहीं है। अच्छा अच्छा अच्छा।
हां ओह् बाकी मां बावे मां इत्थै आनियै बैठी दी ऐ, दुनिया पारों पारा मां बड़ी दूर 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 तो लोक आंदे न जनाब, जेह्ड़ा सुनदा मां उ'ऐ आंदा इत्थै।
अच्छा अच्छा। हाँ जी हाँ जी।
ते बाकी लोकें मनोकामना जनाब पूरियां होंदियां न, आशां पूरियां होंदियां ते मां फिर दिक्खो कुतै पुज्जी गेदी ऐ सर। हाँ
तो दोस्तों ये जो है जो जम्मू में मशहूर काली माता का टेंपल है bawe wali mata, वही माता जो है वो यहाँ पे है, है ना पंडित जी?
जी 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 बिल्कुल।
तो एक वो क्या नाम बताया आपने उनका जो पूजा करने जाते थे?
जम्वाल राजपूत।
जम्वाल राजपूत। तो एक कोई बूढ़े इंसान थे, तो वो bawe wali mata के रोज़ दर्शन करने जाते थे वहाँ पे पूजा करने के लिए। तो क्या हुआ कि बुढ़ापा जब उनको आ गया तो माता ने उनको बोला कि आप इतनी दूर यहाँ पे मेरे दर्शन करने आते हो, तो ये पत्थर आप ले जाओ, इसको आप अपने वहाँ पे स्थापित करो और इसी की पूजा करो, मैं इसी में बस जाती हूँ, है ना।
हाँ जी हाँ जी जी।
तो हाँ जी, तो bawe wali mata ने जो उनको अपना एक पत्थर दिया, उसको उन्होंने यहाँ पे जो आके वो स्थापित किया इस टाली के पेड़ के नीचे, है।
इसलै मां साफ साफ बैठी दी महाराज इत्थै इसलै।
तो फिर यहाँ पे जो है वो काली माता का मंदिर जो उन्होंने बनवाया। और यहाँ से पास में जो है वो बॉर्डर है, तो काफ़ी बार मैं भी यहीं पे पास में ही रहता हूँ, तो काफ़ी बार जो है वो पाकिस्तान की तरफ से जो गोले वगैरह चलते हैं, तो लेकिन इस मंदिर, मंदिर की जो पूरी बाउंड्री है इसके अंदर कभी भी कोई गोला जो है वो नहीं पड़ा।
नहीं आया।
इसकी बाउंड्री के आगे पीछे जो गोले हैं वो पड़ते रहते हैं, है ना। और एक बात और पंडित जी ने हमें बताई है कि एक बार क्या हुआ था कि यहाँ पे जो है आगे पीछे बड़े सारे माइंस फिट किए गए थे।
जी जी जी।
तो बीएसएफ के एक जो ऑफिसर थे उन्होंने यहाँ पे आके माथा टेका और माता से जो वो रिक्वेस्ट की कि सारे माइंस जो है वो फट जाए और हमारे किसी भी जवान को कोई नुकसान ना हो।
नहीं ना बिल्कुल।
तो बिल्कुल ऐसा ही हुआ और फिर यहाँ पे उन्होंने मंदिर बनवाया।
मंदिर बनवाया।
अच्छा, और टाली वाला जो कंसेप्ट है कि टाली क्यों कहा जाता है, टाली के बूटे का क्या रोल है इसमें, वो बताइए थोड़ा।
सर ये तो कोई बड़ा पराना, संताली कोला पैह्लें बूह्टा, काफी पराना बूह्टा ऐ। थोड़ा सा आपकी जाएगा पता लग्गी जाना।
अच्छा।
हाँ, संताली कोला पैह्लें पराना बूह्टा बड़ा। इस बेल्लै जेह्ड़ी मां जेह्ड़ी टाली बिच मां साफ साफ बैठी दी साफ।
अच्छा अच्छा। अच्छा अच्छा।
हाँ।
तो मतलब कि जेह्ड़ा उ'नें स्थापना कीती ओह् बूह्टे दे थल्ले कीती, टाली दे बूह्टे थल्ले।
नेईं, उ'नें स्थापना पैह्लें पिच्छें ही ना जगह अग्गें कीती थोह्ड़ी, अग्गें मां अग्गें टाली अग्गें कीती।
हाँ।
उ'नें एह् मंदर स्थापना कराई ना, फिर बक्खरी इ'नें सेली छड्डी मां दी इत्थै।
अच्छा अच्छा।
ते जित्थै कोई मैंने मंजूर जगह होई, फिर एह् मंदर हून इत्थै बने इस बेल्लै।
हाँ जी, हाँ जी। अच्छा अच्छा अच्छा, ठीक है ठीक है।
हाँ। आप सारा पिच्छें इ'यां जा सकते हैं, दिक्खी सकते हैं आप।
अच्छा, जो टाली का बूटा है वो पीछे की तरफ है।
बिल्कुल। पिच्छे हाँ हाँ, आप सर इ'यां चलो ना, ठीक।
तो जी दोस्तों, पंडित जी ने जो है वो हमें काफ़ी बढ़िया जानकारी जो मंदिर के बारे में बताई।
और सर इतिहास लिखा ना, पूरी डिटेल लिखी दी है, पूरी डिटेल है इसमें।
जी हाँ जी जी। अच्छा, इसकी पूरी डिटेल जो वो लिखी गई है।
हाँ लिखी इतिहास पूरा लिखा कि हाँ, पूरी माँ कि'यां आई, कि'यां सब कुछ लिखे दा।
अच्छा, बाहर जो लिखा हुआ है। अच्छा, तो बाहर हम जाके पढ़ेंगे भी। और दोस्तों, जम्मू में अगर आप रहते हो तो माता बावे वाली जो है वही यहाँ पे आके जो है वो विराजमान है। तो अगर आप माता बावे वाली के, माता काली के जो है वो भक्त हैं तो आप भी यहाँ पे आके जो है वो माता रानी के दर्शन कर सकते हैं और माता काली बावे वाली जी की जो कृपा है वो प्राप्त कर सकते हैं। ये बावे वाली माता ही है, लेकिन ये जो है ये टाली वाली माता के नाम से जो है वो प्रसिद्ध है दोस्तों। तो दोस्तों अभी जो है हम आपको बताते हैं बाकी का जो एरिया है मंदिर के अंदर। और ये परिक्रमा स्थल है। और ये जो आप इतना बड़ा और विशाल पेड़ जो देख पा रहे हैं, ये जो पेड़ है ये टाली का पेड़ है, तो जिसको टाली का बूटा कहते हैं। और टाली वाली माता जो है वो इसी पेड़ के नाम से प्रसिद्ध है। और आप देख सकते हैं कि पेड़ जो है वो काफ़ी अच्छी तरह से सजाया गया है। और यहाँ पे छत बनाने के बावजूद भी पेड़ को जो वो काटा नहीं गया, छत के अंदर एक सुराख करके, और पेड़ को वहाँ से जो है वो निकलने दिया गया। और देखिए आप कितने सारे फूल जो हैं वो यहाँ पे चढ़ाए गए हैं। और दोस्तों ये जो पेड़ है ये इसका तना जो है इसी से पता लग पा रहा है कि ये पेड़ कितना ज़्यादा पुराना है और कितना प्राचीन है। बहुत ही ज़्यादा जो बड़ा पेड़ है ये। तो दोस्तों यहाँ पर जो है वो पूरी हिस्ट्री इस मंदिर की लिखी गई है। दो मिनट के अंदर जल्दी जल्दी से मैं आपको पूरी हिस्ट्री यहाँ पे पढ़ के बताता हूँ। मंदिर के अंदर ये पूरा लिखा गया है। तो लोकेशन है चिनोर फार्म टाली माता मंदिर। सन 1947 से पहले यहाँ पर मियाँ चक गाँव होता था, उसमें राजपूत, ब्राह्मण और मुसलमान जाति के लोग यहाँ पे रहते थे। तो इसी गांव से एक जुमाल राजपूत नदी पार करके जम्मू जो हमारी बाबे वाली माता, तो वहाँ पे दर्शन करने के लिए जाते थे और उसके बाद वह बूढ़े हो गए थे। तब भी बाबे के दर्शन करने के लिए वो जाते रहे। तो एक दिन दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बरसात हो गई और बाबे वाली माता ने उनको दर्शन दिए और बाबे वाली माता ने उनको दर्शन दे के कहा कि अब आप काफ़ी ज़्यादा बूढ़े हो गए तो आप घर पे बैठ के ही मेरी सेवा किया करो। तो बाबे वाली माता ने उनको दर्शन दे के एक पत्थर दिया और उस पत्थर को माता ने कहा कि आप ले जाइए और आप इसकी स्थापना जो है वो अपने वहाँ पे कीजिए और वहाँ वहीं पे आप आके मेरी पूजा कीजिए। तो उन जो राजपूत जी थे उन्होंने वो पत्थर जो था वो यहाँ पे इस स्थान पे आके टाली का जो पेड़ है उसके नीचे वहाँ पे रख दिया और एक छोटा सा मंदिर उन्होंने बनवा दिया और उसकी पूजा वो करने लगे। फिर लिखा कि 1947 में जब इंडिया पाकिस्तान अलग अलग हो गया था तो ये जो मियाँ चक गांव में आग लग गई थी, तो यहाँ पर जो है वो घर कच्चे होते थे और घास के होते थे। तो 1947 के बाद जो मुसलमान पाकिस्तान चले गए थे और राजपूत और ब्राह्मण गजनसू व जम्मू चले गए। तो 1965 में एग्रीकल्चर फार्म नंदपुर आरएसपुरा से उठकर यहाँ पर आ गया। तो ये जो अभी यहाँ पे चिनोर फार्म है, तो ये पहले एग्रीकल्चर फार्म नंदपुर आरएसपुरा में होता था, वहाँ से उठा के यहाँ पे इसको लाया गया था। तो यहाँ की ज़मीन जो है वो चिनोर फार्म एग्रीकल्चर को दे दिया गया और उस समय यहाँ पर जंगल होता था। यहाँ पर पेड़ों की कटाई का ठेका दे दिया गया था। पेड़ों की कटाई करते समय जब ये जो दोस्तों टाली का पेड़ है, तब जब टाली माता जी का पेड़ कटने लगा, ठीक है, तो जंगल जब कटने लगा तो पेड़ सारे कटने लगे। तो जब ये वाला पेड़ कटने लगा तो इस पेड़ के अंदर से खून निकला, तो जो आदमी पेड़ को काट रहा था वो अंधे हो गए थे। तो फिर उन्होंने माता रानी से माफ़ी मांगी और उनकी जो आंखें थी वो ठीक हो गई और फिर यहाँ पे उन्होंने माथा टेका। फिर 1977 की एक अगली कहानी है जिसमें लिखा गया कि मचाल टावर में आर्मी कैंप था, तो एक दिन कैंप से सूबेदार व तीन जवान लकड़ी लेने के लिए यहाँ पर आए थे। तो उन्होंने अनजाने में माता टाली के पेड़ से लकड़ी लेकर आगे चलने लगे, तो उनको पता नहीं था और वो यहाँ से जो टाली के पेड़ की लकड़ी हैं वो यहाँ से लेके जाने लगे। तो जैसे ही वो थोड़ा सा आगे गए तो वो जो थे वो अंधे हो गए और उन्हें कुछ भी दिखाई नहीं देने लगा। जैसे ही वो पीछे मुड़ के देखें तो उन्हें माता दिखाई दे और जो पेड़ था वो दिखाई दे। तो ऐसा तीन चार बार जब उनके साथ होने लगा तो फिर यहाँ पे गजनसू गांव के देवी चंद जो थे वो अपने पशु चरा रहे थे। तो जैसे उन्होंने उनको देखा तो कि ये आगे पीछे आगे पीछे क्यों चल रहे हैं, तो देवी चंद जी ने पूछा कि कभी आप आगे जा रहे हो कभी पीछे जा रहे हो। तब आर्मी वालों ने बताया कि हमने यहाँ पे टाली का पेड़ दिखाई देता है। तो देवी चंद जी ने उनको बताया कि आप लोगों से भूल हो गई है, आप लकड़ी वहाँ पर वापस डालो और टाली के पास छोटा सा मंदिर है वहाँ पर जाकर माफ़ी मांगो। तो उन्होंने लकड़ी वापस डाली और माता जी के माता जी से उन्होंने माफ़ी मांगी और थोड़ी देर में उनकी जो आंखें वो ठीक हो गई। और उसके बाद उन्होंने यहाँ पर फिर पूरी की पूरी तारबंदी करवा दी थी ताकि इस एरिया के अंदर जो है वो कोई भी अपने लकड़ियाँ लेने के लिए नहीं आए। फिर अगली जो दोस्तों कहानी है वो 1919 की है, जब करगिल का युद्ध चल रहा था तो मंदिर के आगे पीछे आर्मी वालों ने माइन लगाए थे। तो 2001 में <clears throat> जे ए के एल I army को माइन निकालने की जिम्मेदारी दी गई थी कि दो साल पहले जो माइन सारे यहाँ पे दबे गए थे तो उन सभी माइंस को निकाला जाए। तो उस समय आर्मी कमांडर ने माता जी के पास आके प्रार्थना की <clears throat> कि माइंस निकालते निकालते मेरा जो कोई भी जवान है उसको कोई भी नुकसान ना हो। तो माता जी की कृपा से सभी माइन जो है वो निकाल लिए गए और किसी भी जीवन।
और किसी भी जवान को जो है वो कोई भी नुकसान जो है वो माइंस निकालते निकालते नहीं हुआ। फिर उसके बाद जो आर्मी कमांडर थे तो उन्होंने जवानों के अपनी खुशी से टाली माता का भव्य मंदिर बनवाया। तो फिर उसके बाद आर्मी वालों ने जो था वो यहाँ पे भव्य जो है वो मंदिर बनवाया। और यहाँ के आसपास के गांव के वालों, गांव के लोगों ने भी मंदिर बनवाने में बहुत ज़्यादा सहयोग किया। फिर अगली दोस्तों कहानी है 2018 की। ये मुझे याद भी है जब 2018 में काफ़ी ज़्यादा माहौल ख़राब हो गया था, क्योंकि मेरा घर जो है वो यहीं से पास में ही है। तो जनवरी 2018 में क्या हुआ था, भारत पाकिस्तान की फायरिंग के दौरान यहाँ पर पाकिस्तान की तरफ से मोटार जो था वो दागे गए थे। तो 20 के करीब जो थे वो बम थे। तो माता जा माता रानी के मंदिर के चार दीवारी के बाहर ही जो तो वो सारे बम पड़े थे और चिनौर फार्म में काम कर रहे सिविल आदमी को आंच तक नहीं आई थी। और माता जी की शक्ति जो है वो पारा हर नवरात्रों में माता माता जी के मंदिर में भगत भंडारा लगाते हैं। तो दोस्तों साल में दो बार नवरात्रों में यहाँ पे काफ़ी बढ़िया जो होता है वो लोगों का वो रश रहता है और लोग यहाँ पे भंडारा वगैरह लगाते हैं और माथा टेकने आते हैं और सभी लोगों की मनोकामना जो है वो पूरी होती है। और माता जी के दर्शन के लिए लोग दूर दूर से आते हैं। सच्चे दिल से जो माता जी को मानता है तो माता टाली वाली जो है उनकी मुरादें जो है दोस्तों वो पूरी करती है। तो ये थी दोस्तों मंदिर की पूरी की पूरी हिस्ट्री टाली वाली माता की। तो बेसिकली ये जो है ये बावे वाली हमारी काली माता है, तो जिनका एक स्वरूप टाली वाली माता के नाम से यहाँ पे स्थित है nai basti gajansoo marh में। तो आप भी जो है वो यहाँ पे इस मंदिर में आके अपना माथा टेक सकते हैं और काली माता जी, बावे वाली माता जी के जो दर्शन है वो यहाँ पे कर सकते हैं। दोस्तों मंदिर के ठीक बाहर जो है वो हनुमान जी की एक मूर्ति स्थापित की गई है। हनुमान जी का मंदिर जो है वो बिल्कुल ठीक काली माता जी के मंदिर के बाहर बनाया गया है। और पीछे की तरफ हम आपको दिखाते हैं <clears throat> ये है वो विशाल जो टाली का पेड़ जो हमने आपको अंदर से दिखाया। ये आप देख सकते हैं कि टाली का ये जो पेड़ है ये कितना ज़्यादा बड़ा और प्राचीन है। इसका जो तना है इसी को देख के आप समझ सकते हैं कि इतना ज़्यादा मोटा ये तना है तो कितना ज़्यादा विशाल और कितना ज़्यादा पुराना ये पेड़ होगा। ये पेड़ दोस्तों ये पूरा ऊपर तक फैला हुआ है। ये पेड़ जो है ये अब जो बड़े पेड़ होते हैं प्राचीन, उन पेड़ों की तरह एक बहुत ही ज़्यादा बड़ा पेड़ जो है वो बन चुका है। आपको मैं एक दूर से व्यू दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों ये कितना बड़ा पेड़ है। ये वही पेड़ है जब इस पेड़ की लकड़ियाँ काटने लगे थे तो इस पेड़ के अंदर से खून निकलने लगा था। फिर उसके बाद में वो अंधे हो गए थे और जब उन्होंने माता रानी के यहाँ पे मंदिर में माथा टेका तो उनकी आंखें जो थी वो ठीक हो गई और फिर उन्होंने माफ़ी मांगी माता रानी से, क्योंकि उनको पता नहीं था कि ये जो पेड़ है इसी के नीचे जो माता रानी है वो समाई हुई है। और ये जो आप पूरा देख पा रहे हैं ये मंदिर का पूरा का पूरा आंगन है और आंगन में जो है वो तुलसी माता भी स्थापित की गई है। बहुत ही सुंदर जो एक बगीचा यहाँ पे बनाया गया है और सामने जो है एक हवन कुंड भी है, तो चलिए आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों मंदिर के मंदिर के बगीचे में जो है एक हवन कुंड भी जो है वो बनाया गया है। काफ़ी ज़्यादा बड़ा और सुंदर हवन कुंड है। और साल में दो बार जो है यहाँ पे नवरात्रों में वो हवन किया जाता है। और उसके अलावा भी अपनी खुशी से जो है वो यहाँ पे कोई भी व्यक्ति जो हवन कर सकता है और पंडित जी के द्वारा यहाँ पे जो है वो हवन करवा सकता है माता रानी की कृपा प्राप्त करने के लिए। तो दोस्तों मंदिर के बैक साइड पे जो है यहाँ पे एक स्टोर जो है वो बनवाया गया है और यहाँ पे खाना बनाने के लिए बारिशों के दिनों में एक शेड बनाया गया है और यहाँ पे एक बहुत ही बड़ा स्टोर जो है वो और बनाया गया है मंदिर का सामान वगैरह रखने के लिए और जितनी भी चीज़ें होती है और जैसे नवरात्रों में काफ़ी ज़्यादा सामान होता है तो उन सब के लिए यहाँ पे जो है एक बड़े बड़े कमरे बनवाए गए। तो दोस्तों जो मंदिर के जो स्टोर्स हैं अभी हम उनके छत पे आए हैं। तो ये जो आप देख पा रहे हैं ये टाली का वो पेड़ है और उसके अंदर जो है वो मंदिर है। और आपको मैं एक चीज़ दिखाना चाहता हूँ, इस मंदिर के बैक साइड में जो है और ये खुद की लोकेशन भी, ये सारी की सारी जो जगह है ये चिनोर फार्म के अंडर आती है। यहाँ से लेके आप दूर दराज तक जितना आप नज़र घुमा सकते हैं ये सारी की सारी जगह जो है ये चिनोर फार्म के अंडर जगह आती है दोस्तों, ये आप देख सकते हैं। और सामने जो है वो बॉर्डर दिखाई देता है। ये जो आप पेड़ों की लाइन जो है ये देख पा रहे हैं, ये जो पीछे यहाँ पे जो खेत है वो ख़त्म होते हैं, उसके पीछे जो है वो पाकिस्तान है और वहाँ पे जो है वो इंडिया पाकिस्तान का जो हमारा बॉर्डर है। और ये देखिए दोस्तों इस साइड से ये जहाँ तक आपकी नज़र जाती है ना, ये सारी की सारी जगह जो है ये ये जगह सारी की सारी चिनोर फार्म के अंडर आती है।
ये भी आवाज आवा दी मस्जिद सारी।
और यहाँ पे अभी मैं खड़ा हूँ और एक मुझे ऐसे अजान की आवाज़ आ रही है मस्जिद से, जो कि आ रही है बॉर्डर के पार पाकिस्तान से। तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ से बॉर्डर जो है वो कितना पास है। बस यही जो जगह आप सामने देख पा रहे हैं, सामने पेड़ों की जो लाइन है और इसके पीछे जो है वो बॉर्डर है। दोस्तों ये जो है ये मंदिर के एरिया की पूरी की पूरी बाउंड्री जो है ये आप देख सकते हैं। और आपको मैं एक चीज़ बताता हूँ, 2018 में इंडिया पाकिस्तान से जब लड़ाई में माहौल थोड़ा ख़राब हो गया था बॉर्डर पे, तो यहाँ पे जो है वो सामने बॉर्डर है और आपको मैं बता रहा हूँ इस बाउंड्री के साथ में ये जो आप पूरा रास्ता देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे जो है वो मोटार पड़े हुए थे, बम वगैरह पड़े हुए थे। लेकिन आप सोच सकते हैं कि बाउंड्री के अंदर जो है वो किसी भी तरह से पूरे मंदिर की बाउंड्री के अंदर कहीं भी जो है वो कोई बम जो था वो कोई मोटार वो नहीं आया था। और इस फार्म के अंदर जितने भी लोग काम कर रहे थे माता रानी की ने सभी की रक्षा की और किसी को भी जो है वो कोई आंच तक जो है वो नहीं आने दी दोस्तों। तो दोस्तों करते हैं आज का व्लॉग यहीं पे एंड, और बताइएगा कमेंट्स में कि आपको ये जो टाली माता जी का मंदिर है काली माता का, ये कैसा लगा। साक्षात बावे वाली काली माता हमारी जम्मू की जो है वो ही यहाँ पे आके विराजमान है, जिन्हें बस हम टाली माता जी के नाम से जानते हैं। और मंदिर की जो स्टोरी है वो बहुत ही ज़्यादा खास थी, जैसे कि मैंने पूरी स्टोरी और पंडित जी ने आपको पूरी स्टोरी जो है वो बताई। तो मैं सभी से रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस एरिया के अगर आप आसपास रहते हो और अभी तक टाली माता जी के मंदिर में माथा टेकने नहीं आए हो तो जल्दी से जो है वो टाली माता के मंदिर में आप माथा टेकने आओ और माता रानी की कृपा जो है वो प्राप्त कीजिए दोस्तों।